हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों हम CDP बाल विकास शिक्षा शास्त्र का 30 क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि CTET परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। बालक किस अवस्था में संवेदी अनुभवों का शारीरिक क्रियाओं से समन्वय करने लगता है? ए है औपचारिक संक्रियात्मक, बी है मूर्त सक्रियात्मक, सी है संवेदी प्रेरक, डी है पूर्व सक्रियात्मक। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक किस अवस्था में संवेदी अनुभवों के माध्यम से या शारीरिक क्रियाओं से समन्वय करने लगता है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं संवेदी अनुभव होते हैं जो कि संवेदी प्रेरक अवस्था में जानना स्टार्ट होता है या फिर उसे गामक अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारा यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, विद्यालयों में छात्रों की बुद्धि ज्ञात करने का प्रमुख उद्देश्य होता है। ए छात्रों के अनुकूलन प्रत्याशाएं करना, बी छात्रों के महत्वाकांक्षा स्तर को बढ़ाना, सी छात्रों को निदानात्मक परामर्श प्रदान करना, डी माता पिता को उनके बालकों की सीमाओं का ज्ञान प्रदान करना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि छात्रों में, माफ कीजिए, विद्यालय में छात्रों की बुद्धि ज्ञात करने का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है यहाँ पे छात्रों के अनुकूल प्रत्याशाएं करना विद्यालय में छात्रों की बुद्धि ज्ञात करने का प्रमुख उद्देश्य होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्पीयरमैन ने बुद्धि को खंडों में बांटा है। ए पांच, बी ए दो, सी ए तीन, डी ए चार। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि स्पीयरमैन ने बुद्धि को कितने खंडों में बांटा है? स्पीयरमैन ने बुद्धि के दो खंडों में बांटा है। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा बी, टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए? ए बाल केंद्रित, बी है विद्यालय केंद्रित, सी है शिक्षक केंद्रित, डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, किस प्रकार का होना चाहिए। तो पाठ्यक्रम बालक केंद्रित होना चाहिए, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा, या छात्र केंद्रित होना चाहिए, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक बालक कार्य करता है, वह कार्य थोड़ा गलत होता है, वह पुनः कार्य करता है परंतु फिर थोड़ा गलत होता है, यह नियम मनोविज्ञान का कौन सा नियम है? ए है तत्परता का नियम, बी है प्रयास व त्रुटि का नियम, सी है आत्मीकरण का नियम, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कोई बालक है, एक बालक है जो कि कार्य करता है पर वह कार्य थोड़ा गलत कर देता है, करता है या उससे कार्य गलत हो जाता है और उस कार्य को पुनः दोबारा करता है, फिर भी वह कार्य थोड़ा सा गलत हो जाता है। तो इसमें क्वेश्चन पूछा है कि यह नियम किस मनोवैज्ञानिक नियम के अनुसार है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं अगर इस प्रकार की क्रिया हो रही है तो यहाँ पे हमारा प्रयास व त्रुटि का नियम लागू होता है, तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कोहलर ने अपना अधिगम सिद्धांत प्रतिपादित करने के लिए प्रयोग किया। ए है सुल्तान नामक चिंपैंजी का, बी है अल्बर्ट नामक बंदर का, सी है सुल्तान नामक बंदर का, डी है अल्बर्ट का चिंपैंजी का। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि कोहलर एक जो मनोवैज्ञानिक है, अधिगम सिद्धांत का जो प्रतिपादित किया था वो करने के लिए किसका प्रयोग किया था, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं कोहलर जी ने जो कि सुल्तान नामक चिंपैंजी पर अधिगम सिद्धांत प्रतिपादित किया था, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका हमारे यहाँ पे ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन है ए है वुडवर्थ का, बी है स्किनर का, सी है क्रो व क्रो का, डी है क्रोनवैक का। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया है, क्वेश्चन में कथन पूछा जा रहा है कि सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा गया है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करते हैं यह कथन वुडवर्थ के द्वारा दिया गया है, आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्रियात्मक अनुसंधान का मूल उद्देश्य है ए है समस्या का समाधान ढूंढना, बी है नवीन शोध करना, सी है उपाधि प्राप्त करना, डी है पुरस्कार प्राप्त करना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्रियात्मक अनुसंधान का मूल उद्देश्य क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान का मूल उद्देश्य है जो कि समस्याओं को समाधान ढूंढना, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे अगला, अधिगम सिद्धांतों में वह कौन सा कारक है जो सबको एकीकृत करता है और निर्मितवादी सिद्धांत की ओर अग्रसर करता है? ए चिंतन, बी है अनुभव, सी है समस्या समाधान, डी है संरचना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम है जो कि अधिगम सिद्धांतों का वह कौन सा कारक है, कारक पूछा जा रहा है वह कौन सा कारक है जो सबको एकीकृत करता है तथा निर्मितवादी सिद्धांतों की ओर अग्रसर होता है या उसकी ओर जाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं अधिगम की, अधिगम सिद्धांतों का वह कारक है जो कि अनुभव और उसको एकीकृत निर्मितवादी सिद्धांतों की ओर अग्रसर करता है, क्योंकि कोई भी हम कार्य सीखते हैं, कार्य करते हैं तो जैसे कि अनुभव के माध्यम से जल्दी चीजें सीख जाते हैं, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा अनुभव, बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूल्यांकन के साधन है, ए है लिखित परीक्षाएं, बी है साक्षात्कार, सी है प्रश्नावली, डी है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मूल्यांकन के क्या साधन है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो मूल्यांकन का जो उद्देश्य जो साधन होते हैं वो लिखित परीक्षा है, साक्षात्कार, प्रश्नावली। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी, ये सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्राथमिक स्तर की शिक्षा होनी चाहिए। ए है मूर्त, बी है जीवन से संबंधित, डी है रोचक, माफ कीजिए सी है रोचक, डी है उपयुक्त सभी प्रकार की। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राथमिक लेवल पर किस प्रकार की शिक्षा होनी चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि अभी बात करती है प्राथमिक लेवल पर बच्चे काफी छोटे होते हैं, शैशवावस्था से होते हैं, तो वहां पे बच्चों को मूर्त वस्तुएं दिखाकर और उससे जीवन से, उनके जीवन से जोड़कर चीजें होनी चाहिए और उनके अकॉर्डिंग यह रोचक चीजें आनी चाहिए, प्राथमिक शिक्षा होनी चाहिए, रोचक होनी चाहिए, या जिसके उनके एनवायरनमेंट से जुड़ी चीजें उन्हें सिखानी चाहिए। तो इसका हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त सभी प्रकार की। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है, यह कथन है। ए है रूसो का, बी है प्लेटो का, सी है स्किनर का, डी है थॉर्नडाइक का। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा जा रहा है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी करने की आधारशिला है, यह कथन किसका है या किस मनोवैज्ञानिक ने दिया है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, यह कथन स्किनर जी ने दिया गया है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छात्रों की रुचियां, विभिन्नताओं, मनोवृत्तियां तथा आवश्यकताओं की अनुकूल पाठ्य सामग्री के निर्धारण का सिद्धांत है। ए विविधता तथा लचीलेपन का सिद्धांत, बी है अनुभव की पूर्णता का सिद्धांत, सी है सामुदायिक जीवन से संबंध का सिद्धांत, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि छात्रों की रुचियां, विभिन्नताओं, माफ कीजिए, मनोवृत्तियां तथा आवश्यकताओं को या आवश्यकताओं की अनुकूलन पाठ्य सामग्री के निर्धारण का सिद्धांत क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसके बात करते हैं हम विविधता और लचीलापन का सिद्धांत, अनुभव की पूर्णता का सिद्धांत और सामूहिक जीवन से संबंध का सिद्धांत। तो यहाँ पे हमारा उपरोक्त सभी, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, दो वर्ष की आयु के बालक का औसत शब्द भंडार होता है।
ए है 100 से 200 शब्द, बी है 200 से 300 शब्द, सी है 300 से 350 शब्द, डी है 350 से 400 शब्द। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दो वर्ष की आयु के बालक का जो औसत शब्द भंडार कितना होता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है दो वर्ष की आयु के बालक आयु के बालक का जो औसत भंडार होता है या शब्द औसत भंडार होता है वह है कि 200 से 300 वर्ष शब्द का होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पिछड़ा बालक वह है ए जिसकी शैक्षणिक उपलब्धि उसकी स्वाभाविक योग्यताओं के स्तर से कम हो, बी है जिसकी शैक्षणिक उपलब्धि उसकी स्वाभाविक योग्यताओं के स्तर से अधिक हो, सी है जिसकी शैक्षणिक उपलब्धि उसकी स्वाभाविक योग्यताओं के स्तर के बराबर हो, डी है जिसकी शैक्षणिक उपलब्धि उसकी स्वाभाविक योग्यताओं के स्तर से औसत हो। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पिछड़ा बालक वह है या पिछड़ा बालक कौन होता है या किस प्रकार का होता है, इस प्रकार को क्वेश्चन को हम समझ सकते हैं। तो इसके बात करती है पिछड़ा बालक वह होता है जिसकी शैक्षणिक उपलब्धि उसकी स्वाभाविक योग्यता के स्तर के बराबर हो, तो वह पिछड़ा बालक कहलाता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्तित्व को उसकी सामाजिकता के आधार पर अंतर्मुखी, बहिर्मुखी व या एवं उभयमुखी वर्गों में विभाजित करने वाले मनोवैज्ञानिक हैं। ए फ्राइड, बी है जुंग, सी है एडलर, डी है ऑलपोर्ट। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्तित्व को उसकी सामाजिकता के आधार पर अंतर्मुखी, बहिर्मुखी एवं उभयमुखी वर्गों में किस मनोवैज्ञानिक ने विभाजित किया या वर्गों में विभाजित करने वाले मनोवैज्ञानिक कौन है, इस प्रकार से क्वेश्चन को हम समझ सकते हैं। तो जैसे बात करते हैं अंतर्मुखी, बहिर्मुखी एवं उभयमुखी वर्गों में विभाजित करने वाले जो कि व्यक्तित्व को सामाजिक आधार पर विभाजित किया है वो वैज्ञानिक के नाम है हमारी जुंग जी ने इन्हें विभाजित किया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरक हैं। ए है क्रोध, बी है भय, प्रेम, सी है दुख, डी है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि निम्न में से मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरक क्या है या कौन से हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करती है कि मनोवैज्ञानिक जो अभिप्रेरक होते हैं, क्रोध है, भय, प्रेम है, दुख है, तो ये क्या है, सभी मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरक होते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा ये सभी, डी आंसर।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, किसके अनुसार सामाजिक विकास का अर्थ सामाजिक संबंधों से परिपक्वता प्राप्त करना है? ए स्किनर एवं हैरीमन, बी ए क्रो व क्रो, सी ए हरलॉक, डी ए स्ट्रेंग। तो क्वेश्चन पूछा है कि किसके अनुसार सामाजिक विकास का अर्थ सामाजिक संबंधों से परिपक्वता प्राप्त करना है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। यह ये कथन किसने दिया है, यह कथन भी पूछा गया है, समझ सकते हैं। जैसे कि बात करती है यह हरलॉक के माध्यम से, या हरलॉक जी ने कहा है कथन को, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्तिगत विभिन्नता विभिन्नता के प्रकार हैं। ए है मानसिक व शारीरिक विभिन्नता, माफ कीजिए भिन्नता, बी है योग्यता व व्यक्तित्व में भिन्नता, सी है भावात्मक व स्वाभाविकगत विभिन्नता, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार हैं, व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार पूछे गए क्वेश्चन में। तो जैसे कि बात करती है यहाँ पे व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार मानसिक एवं शारीरिक भिन्नता, योग्यता व व्यक्तित्व में भिन्नता, भावात्मक व स्वभावगत विभिन्नता। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका हमारे यहाँ पे उपरोक्त सभी, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्वाभाविक व्यवहार में होने वाले प्रगतिशील परिवर्तन या परिमार्जन को ही अधिगम या सीखना कहते हैं। यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक ने दी है? A E R Hilgard, B A Colvin, C A Woodworth, D A Watson. तो क्वेश्चन में परिभाषा पूछी गई है, तो परिभाषा में पूछा जा रहा है कि स्वाभाविक व्यवहार, माफ कीजिए व्यवहार में होने वाले प्रगतिशील परिवर्तन परिमार्जन को ही अधिगम या सीखना कहते हैं। तो यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक द्वारा दी गई है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसके बात करती है यह परिभाषा ई आर हिलगर्ड के द्वारा दी गई है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाना ही अधिगम है, अधिगम की यह परिभाषा दी है। ए क्रो एवं क्रो ने, बी ए जेपी गिलफोर्ड ने, सी ए गेट्स ने, डी ए मॉर्गन एवं गिलीलैंड ने। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाना ही अधिगम है, अधिगम की यह परिभाषा किसने दी है या किस मनोवैज्ञानिक ने दी है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करते हैं यह परिभाषा गेट्स के द्वारा दी गई है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुसार छठी कक्षा से आठवीं कक्षा हेतु छात्र शिक्षक अनुपात होना चाहिए। ए है तीस अनुपात एक, पैंतीस अनुपात एक, बी के अनुसार सी है चालीस अनुपात एक, डी है पैंतालीस अनुपात एक। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा अधिकार अधिनियम या राइट टू एजुकेशन के अनुसार सिक्स क्लास से लेकर एट्थ क्लास तक की कक्षक या कक्षा शिक्षक व छात्र रेशियो क्या है या अनुपात क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे एक राइट टू एजुकेशन में या शिक्षा अधिकार अधिनियम के अनुसार क्लास छह से आठवीं तक के कक्षा में छात्र व शिक्षक का अनुपात जो कि होना चाहिए वो पैंतीस बच्चों पर एक टीचर होना चाहिए। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्तित्व गुण से अभिप्राय है ए है व्यवहार करने का तरीका, बी है व्यवहार का विशिष्ट गुण, सी है व्यक्ति तथा निरीक्षणकर्ता के मध्य संबंध, डी है ए बी तथा सी तीनों ही। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि व्यक्तित्व गुण से क्या अभिप्राय है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि बात करती है, अभिप्राय है कि व्यवहार करने का तरीका, व्यवहार का विशिष्ट गुण, व्यक्ति तथा निरीक्षणकर्ता के मध्य संबंध। तो इसका हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए ए बी तथा सी तीनों ही। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी, टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, व्यक्ति का वह गुण जिसके माध्यम से वह परिस्थितियों से सामंजस्य बनाए रखता है, है ए संतुलन, बी है समायोजन, सी है समस्थापन, डी है समरसता। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्ति का वह गुण जिसके माध्यम से वह परिस्थितियों से सामंजस्य बनाए रखता है क्या कहलाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि बात करती है व्यक्ति का वह गुण जिसके माध्यम से वह परिस्थितियों में स्थितियों में सामंजस्य बनाए रखता है वह गुण कहलाता है समायोजन। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक शिक्षक का कक्षा में अध्यापन कार्य श्रेष्ठ है, विद्यार्थी उसके ज्ञान भंडार के प्रशंसक हैं, किंतु वह अपनी वेशभूषा और व्यवहार में अत्यधिक लापरवाह है। यह इस तथ्य का संकेत है कि, ए शिक्षक कर्तव्यनिष्ठ है, बी है शिक्षक मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है, सी है शिक्षक का व्यक्तित्व उत्तम है, डी है शिक्षक में व्यवहारिकता का अभाव है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक शिक्षक है जो कि कक्षा में अध्यापन कार्य तो श्रेष्ठ करता है और विद्यार्थियों की या उसके विद्यार्थियों के ज्ञान भंडार में प्रशंसक है, अपने विद्यार्थियों के अकॉर्डिंग क्या वो उसमें प्रशंसक है, लेकिन उसकी जो वेशभूषा है और उसका व्यवहार है अत्यधिक लापरवाह है, मतलब अपने व्यवहार और वेशभूषा के अकॉर्डिंग क्या है, लापरवाह है। तो इस तथ्य का संकेत किसकी ओर करता है या क्या बताता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती हैं इसके अकॉर्डिंग हमारा शिक्षक में व्यवहारिकता का अभाव है, क्योंकि वो अपने ज्ञान में या बच्चों को ज्ञान देने या अधिगम कराने में निपुण है, परिपक्व है, परंतु वो अपनी वेशभूषा और व्यवहार में क्या है वो लापरवाह इसलिए क्योंकि वो उसका उसमें अभाव है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका हमारे यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में। क्वेश्चन देखते हैं, सृजनात्मकता इंगित करती है, ए है समस्या के प्रति चेतना, बी है समस्या के प्रति जागरूकता, सी है परिपक्वना, माफ कीजिए परिकल्पना निर्माण एवं उसकी जांच, डी है ए बी तथा सी तीनों की ओर। तो क्वेश्चन पूछा कि सृजनात्मकता इंगित किसकी ओर करती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं सृजनात्मकता जो इंगित करती है समस्या के प्रति सचेतना, समस्या के प्रति जागरूकता, परिकल्पना निर्माण एवं उसकी जांच। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए बी तथा सी तीनों की ओर इंगित करती है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अभिरुचि का आशय है किसी वस्तु अथवा व्यक्ति विशेष, ए को पसंद तथा या अथवा पसंद नहीं करना, बी ए में विश्वास अथवा विश्वास अविश्वास करना, सी ए से तर्क अथवा तर्क नहीं करना, डी ए के प्रति सकारात्मक सोच अथवा नकारात्मक सोच रखना। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा जा रहा है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अभिप्राय या अभिरुचि का आशय किस वस्तु अथवा विशेष व्यक्ति विशेष से है। यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस वस्तु अथवा व्यक्ति विशेष से है। जैसे कि बात करते हैं अभिरुचि की, जैसे कि अभिरुचि जब आती है तो अथवा पसंद नहीं करना अभिरुचि का आशय या व्यक्ति विशेष से होता है। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पहला क्वेश्चन देखते हैं, आपकी कक्षा का एक विद्यार्थी प्राय ही गणित में अच्छे अंक प्राप्त नहीं करता है, किंतु वह कविताओं की रचना तथा कविता पाठ अच्छा कर लेता है, तो आप पथ पृथक प्रदर्शक के रूप में विद्यार्थी को परामर्श देंगे। तो ए है गणित में अधिक परिश्रम करके उच्च अंक लाने का, बी है साहित्यिक विषयों को लेकर उच्च शिक्षा प्राप्त करने का, सी है जीव विज्ञान विषय लेकर चिकित्सा क्षेत्र में अध्ययन कराने का, डी है कंप्यूटर के क्षेत्र में दक्षता प्राप्त करने का। तो क्वेश्चन काफी पूछ, अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया कि आपकी कक्षा में कोई छात्र है या विद्यार्थी है जो कि गणित में तो वो अच्छे अंक प्राप्त नहीं कर पाता है, लेकिन या किंतु वह कविताओं की रचना करने में या कविता पाठ अच्छा कर लेता है या कविता पढ़ने में वो अच्छा है, तो आप उसका पथ प्रदर्शक या उसका मार्ग निर्देशक किस प्रकार से करेंगे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, और उसका परामर्श किस प्रकार से उसे देंगे। जैसे कि हम यहाँ पे बात करते हैं, इस प्रकार के विद्यार्थियों को साहित्यिक विषयों को लेकर उच्च शिक्षा प्राप्त करने का परामर्श देंगे या उसका पथ प्रदर्शक या मार्गदर्शक करेंगे। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, साथ साथ में शेयर करें दोस्तों के साथ में। क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष में अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों से प्रश्न पूछने का प्रयोजन होता है। ए है विद्यार्थियों की सहभागिता बढ़ाना, बी है संप्रेषित संदेश के आत्मसातीकरण के संबंध में प्रतिपुष्टि प्राप्त करना, सी है शिक्षार्थियों का ध्यान अधिगम कार्य की ओर आकृष्ट करना, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा कक्ष में अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों से प्रश्न पूछने का प्रयोजन होता है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे कक्षा कक्ष में अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों से प्रश्न पूछने का प्रयोजन है जो कि विद्यार्थियों की सहभागिता या उन्हें उस कक्षा में अधिगम में समृद्ध करना या उसको बढ़ावा देना, संप्रेषित संदेश के आत्मसातीकरण के संबंध से प्रतिपुष्ट करना और विद्यार्थियों का ध्यान अधिगम कार्य की ओर आकृष्ट करना। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी क्रियाएं, तो डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक तेरह वर्षीय बालक बात बात में अपने बड़े से झगड़ा करने लगता है और हमेशा स्वयं को ही सही साबित करने की कोशिश करता है, वह किस की वह विकास की किस अवस्था में है? ए है प्रारंभिक बाल्यावस्था, बी है किशोरावस्था, सी है युवावस्था, डी है बाल्यावस्था। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक तेरह वर्षीय बालक है और बात बात में अपने झगड़ने लगता है या झगड़ा करने लगता है, यह क्वेश्चन में बोला जा रहा है, और वह हमेशा अपने को या स्वयं को ही सही साबित करने की कोशिश करता है। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि वह किस अवस्था में है।
तो इसके बात करते हैं, अगर इस प्रकार की प्रतिक्रियाएं बच्चे के द्वारा की जा रही है तो वह किस अवस्था की तरफ अग्रसर है या किशोरावस्था में है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो को शेयर करें, जैसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।